पूरे देश में कोरोना की वजह से हाहाकार मचा हुआ है। वेंटिलेटर की ज़रूरत है, ऑक्सीजन की ज़रूरत है, अस्पतालों की ज़रूरत है। ऐसे समय में स्वास्थ्य और शिक्षा, उस पर जितना पैसा लगाना चाहिए उतना पैसा नहीं लगाया जा रहा है और इसकी वजह से इस आपत्ति के समय में हमें यहाँ वहाँ दर दर भटकना पड़ रहा है। नोटबंदी के बाद और उसके बाद lockdown के बाद जब लोगों की इनकम, लोगों की आय लगातार कम होती जा रही है, जो लोग गरीब थे और गरीब होते जा रहे हैं और जो मिडिल क्लास थे वो अब गरीबी की रेखा में आ रहे हैं। ऐसे एक तरफ ऐसे हालात हैं और दूसरी तरफ देश के पूंजीपतियों की इनकम, आय बढ़ती जा रही है। इस कोरोना काल में भी उनकी आय बहुत बड़े पैमाने पर बढ़ी है। हम अगर अंबानी की बात करें, अडानी की बात करें, वो बढ़ती जा रही है, बेहताशा बढ़ती जा रही है। और दूसरी तरफ इसी देश में निन्यानवे प्रतिशत लोगों की उनकी आय कम होती जा रही है, कम होती जा रही है। तो ये कैसे हो रहा है? एक तरफ lockdown है, पूरे उद्योग धंधे बंद हैं, कामगारों के पास काम नहीं है, लोगों के पास रोजगार नहीं है। ऐसे माहौल में इन उद्योगपतियों की आय कैसे बढ़ती जा रही है, ये सवाल हमारे सामने है। ऐसे माहौल में ये social infrastructure, अस्पताल बनाने के लिए, वेंटिलेटर लाने के लिए, वैक्सीनेशन करने के लिए, बेड मुहैया कराने के लिए, अच्छे से अच्छे डॉक्टरों का निर्माण करने के लिए, अच्छे मेडिकल कॉलेज खोलने के लिए बहुत बड़ी पूंजी की ज़रूरत है। अच्छे स्कूल होने चाहिए, सबको मुफ्त में अच्छे से अच्छी शिक्षा मिलनी चाहिए, स्वास्थ्य व्यवस्था मिलनी चाहिए। ये सब करने के लिए आप पूछोगे कि पैसा कहाँ से आएगा। जहाँ तक पैसे की बात है, हम ये आपको बता दें कि इन जो पूंजीपति है, अगर इन पर capital gain tax, जो संपत्ति बेचकर ये जो पैसा कमा रहे हैं, शेयर मार्केट में शेयर को बड़े ऊंचे दाम पर बेचकर जो पैसा कमा रहे हैं, इस पर टैक्स लगाने की ज़रूरत है। इस वक्त भारत में सिर्फ 20% टैक्स है, जबकि हम आपको बता दें हमारा देश वेलफेयर स्टेट कहा जाता है, जहां पर सभी नागरिकों का ध्यान रखने का काम सरकार का कहा जाता है। और दूसरी तरफ अमेरिका जैसा देश जिसे कैपिटलिस्ट या पूंजीवादी देश कहा जाता है, जहां पर पूंजी सब डिसाइड करेगा, पूंजी निर्णय लेगा, जिसके पास पूंजी है वो आगे बढ़ेगा। ऐसे देश में सारा infrastructure हेल्थ का, सारा infrastructure education का ये सरकार बना रही है। अभी-अभी Joe Biden एडमिनिस्ट्रेशन ने, राष्ट्रपति पति ने प्रस्ताव लाया है, उस प्रस्ताव के अनुसार जो capital gain tax, जो अभी 20 परसेंट है, उस 20 परसेंट के capital gain tax को करीब डबल करके अमेरिका के राष्ट्रपति ने रखा है। और उन्होंने कहा है कि जो भी साढ़े सात करोड़ से ज़्यादा अगर कोई व्यक्ति कैपिटल से, अपनी पूंजी से नफ़ा कमाता हो तो उस पर उनचालीस दशमलव छः thirty nine point six percent tax लगाएगा। और उन्होंने कहा है कि ये टैक्स लगाने से जो भी पैसा आएगा वो पैसा शिक्षा पर खर्चा किया जाएगा, बच्चों के विकास पर खर्चा किया जाएगा, वो पैसा एम्प्लॉय के वेलफेयर के लिए खर्चा किया जाएगा। पूंजीपति देश इस तरह से कर रहा है। क्या ये कदम हमारी सरकार नहीं उठा सकती? जो पूंजीपति हैं, एक प्रतिशत लोग हैं जो अमीर से अमीर बनते जा रहे हैं, पैसा उनके पास जमा होता जा रहा है, तो वो पैसे पर टैक्स लगाकर जो पैसा आता है उसे भारत की स्वास्थ्य व्यवस्था पर खर्चा नहीं किया जा सकता, वो पैसा ऑक्सीजन की फैक्ट्री बनाने के लिए नहीं किया जा सकता, वो पैसा मेडिकल कॉलेज और अस्पताल बनाने के लिए नहीं किया जा सकता, वो पैसा सबको वैक्सीनेशन के लिए नहीं किया जा सकता, वो पैसा रिसर्च और डेवलपमेंट के लिए नहीं किया जा सकता, जो वो पैसा शिक्षा व्यवस्था के लिए नहीं किया जा सकता। ये सब किया जा सकता है अगर ये थोड़ा सा टैक्स लगाएं। लेकिन सरकार क्या कर रही है? सरकार उसका उल्टा कर रही है, कॉर्पोरेट टैक्स कम कर रही है, जो बड़े-बड़े पूंजीपतियों का जो भी लोन है वो माफ़ कर रही है। तो ये देश की सरकार है या ये तानाशाही है? तो इसका जवाब modi sarkar को जरूर देना पड़ेगा। और हर एक नागरिक का ये कर्तव्य बनता है कि वो अपनी सरकार से पूछे कि क्यों पूंजीपति अमीर होते जा रहे हैं, एक प्रतिशत लोग अमीर होते जा रहे हैं और निन्यानवे प्रतिशत लोग गरीब होते जा रहे हैं, और एक प्रतिशत की आई इनकम वो पचहत्तर प्रतिशत लोगों के बराबर है। ऐसा क्यों हो रहा है? अभी एक सर्वे आया है कि पिछले चार सालों में तिहत्तर प्रतिशत लोगों के बराबर की इनकम सिर्फ एक प्रतिशत लोगों ने कमाई। ऑक्सफॉम की रिपोर्ट के अनुसार एक mazdoor को मिनिमम वेज जो मिलता है उसके अनुसार अगर वो 790 साल तक लगातार काम करता रहेगा तब उसकी आय एक सरकारी कंपनी के बाबू के बराबर की होगी, एक साल की इनकम। तो मतलब सरकारी कंपनी का उच्च अधिकारी जितना पैसा एक साल में कमाएगा उतना पैसा एक mazdoor को कमाने के लिए 790 साल तक काम करना पड़ेगा। तो इतना बड़ा गैप, इतनी बड़ी खाई, दोनों इंसान है ना, दोनों दो जोड़ी कपड़े पहनते हैं, दोनों वही भोजन खाते हैं, कोई अलग से तो कुछ नहीं है। तो इतना बड़ा फासला इन दोनों में क्यों है? इसका सवाल का जवाब भी modi sarkar को, को देना पड़ेगा। फिर हमारा संविधान भी ये कहता है कि सरकार को ऐसी नीतियां बनानी चाहिए जिससे अमीर और गरीब के बीच की खाई, अमीर और गरीब के बीच का फ़र्क कम से कम होता जाए। ये हमारे देश के संविधान का प्रियम्बल कहता है, ये हमारे देश के मूलभूत अधिकारों की जो दिए गए हैं उनकी भी मंशा है, और यही हमारे डायरेक्टिव प्रिंसिपल भी कहते हैं। तो जब इस देश के संविधान की बुनियाद ही इसी पे टिकी हुई है कि वो देश समानता पर आधारित राज्य बनेगा, देश बनेगा और उसकी सरकार समानता लाने के लिए काम करेगी, ऐसे देश और ऐसा संविधान होते हुए ये सरकार जनता विरोधी काम क्यों कर रही है? इस सवाल का जवाब भी इस देश की जनता को सरकार से मांगना चाहिए। आखिर इस जनता ने इस सरकार को चुन के लाई है। बीजेपी ने और नरेंद्र मोदी ने जनता से वादा किया था कि वो तो इस देश के पूंजीपतियों से ही नहीं, इस देश के पूंजीपतियों का जो पैसा बाहर के देशों में रखा हुआ है वो भी लाएगी, हर एक के खाते में पंद्रह लाख रुपया डालेगी। उसके बाद तो वो बोला जुमला है। सरकार नाकाम रही, या ये कहें कि सरकार ये पूंजीपतियों के साथ मिली हुई है, इसलिए वो पंद्रह लाख रुपया उसने नहीं लाया। और जितनी भी सरकार नीतियां बना रही हैं, बैंक के लोन पूंजीपतियों के माफ़ किए जा रहे हैं, उनका टैक्स कम किया जा रहा है और उनको सारी सुविधाएं दी जा रही हैं और उनकी संपत्ति को बढ़ने के लिए पूरी मदद सरकार कर रही है। लेकिन गरीब आदमी की संपत्ति कैसे बढ़े उसके बारे में ये सरकार बिल्कुल नहीं सोच रही है। उल्टा गरीब का पेट्रोल के दाम बढ़ा दिए, डीजल के दाम बढ़ा दिए, उनके पेंशन को भी कम करने की कोशिश की गई, उनके प्रोविडेंट फंड में से भी कटौती करने की कोशिश की गई, उनका इंटरेस्ट रेट भी कम करने की कोशिश की गई। किसानों को एमएसपी भी के लिए कानून बनाने के लिए ये सरकार तैयार नहीं है। गरीब को पूरी तरह से उजाड़ कर ख़त्म करने का काम ये सरकार कर रही है और पूंजीपतियों को बढ़ावा देना ये सरकार का, का कदम होने लगा है। जितनी भी देश की बड़ी-बड़ी कंपनियां थी जो पूंजीपतियों से मुकाबला कर सकती थी, जैसे बीएसएनएल, एमटीएनएल, उनको ख़त्म किया जा रहा है। जीआईसी, एलआईसी जो इंश्योरेंस कंपनी थी उनको ख़त्म किया जा रहा है। ओएनजीसी उसको ख़त्म किया जा रहा है। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड जो कि जहाज़ बनाने की कंपनी थी उसको ठेका नहीं देकर डसॉल्ट नामक फ्रांस की कंपनी को दिया गया ठेका। तो जितना भी हमारे देश में नवरत्न कंपनियां थी उनको ख़त्म किया जा रहा है। ये नवरत्न कंपनियों का पूरा व्यापार पूंजीपतियों को दिया जा रहा है और सारे योजनाएं इन पूंजीपतियों के लिए बनाई जा रही है, जबकि सरकार की ये जिम्मेदारी थी कि सारी योजनाएं, सारी नीतियां इस तरह बनाई जाए कि गरीब को ताकत मिल सके, पैसे वाले और गरीब के बीच की खाई कम से कम हो सके। आपको बहकाया गया हिंदू मुस्लिम से, आपको बहकाया जा रहा है राम मंदिर के नाम पर, आपसे बात की जा रही है कृष्ण मंदिर की। तो ये सब बहका के, चोचले दिखाकर, ये सब चीज़ें लाकर इस देश को तबाह करने का काम किया जा रहा है। इस तरह से देश को इस हालत में लाने के लिए सत्ताधारी जो काम कर रहे हैं, क्या उन्हें देशद्रोही नहीं कहा जा सकता? अभी फैसला आपको ही लेना है। ये लोकतंत्र है, इस लोकतंत्र को जिंदा रखना है या नहीं रखना है, गरीबों को गरीब और बनाना है या फिर उनकी हालत ठीक करनी है, ये सारे सवाल इस देश की जनता को पूछने होंगे। ये वीडियो आप कैसा लगा आपको, आपकी क्या राय है, आप कमेंट बॉक्स में नीचे लिखिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और देखते रहिए Janta Ka Aaina. और हम ऐसे ही वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे। अगर आपको हमारा काम अच्छा लग रहा है तो आप हमारे यूट्यूब पेज पर, Janta Ka Aaina के पेज पर जाकर आप ज्वाइन बटन दबा सकते हैं और जो भी पूंजी आप मदद करना चाहते हैं Janta Ka Aaina को मदद कर सकते हैं। धन्यवाद।